Hello student, welcome to Navankur Digi Lessons class. मैं हूं सीमा साद और आज आप मेरे साथ पढ़ेंगे क्लास सेवन की सोशल साइंस का चैप्टर ट्वेल्व, जिसका नाम है सल्तनतकालीन प्रशासन एवं जनजीवन। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम सल्तनत कालीन प्रशासन एवं जनजीवन के बारे में पढ़ेंगे। आइए हम शुरुआत करते हैं। 320 वर्षों के सल्तनत काल में मुस्लिम शासकों ने अपनी परंपरा और आवश्यकता के अनुसार प्रशासन व्यवस्था में अनेक परिवर्तन किए। कितने वर्षों के? 320 वर्षों के। 320 वर्षों तक दिल्ली के ऊपर सल्तनत काल में मुस्लिम शासकों का शासन रहा। यानी कि जो दिल्ली सल्तनत है, जिसे हम दिल्ली सल्तनत के नाम से जानते हैं, उस समय के शासकों ने दिल्ली के ऊपर 320 वर्षों तक शासन किया। यानी जो मुस्लिम शासक थे उनका मुगल काल से पहले 320 वर्षों तक शासन रहा और उन्होंने अपनी आवश्यकता के अनुसार प्रशासनिक व्यवस्थाओं में अनेक परिवर्तन किए। इसके अलावा भारतीय समाज और संस्कृति, जिसमें कि भाषा, साहित्य, वास्तुकला व धर्म आदि में भी मुस्लिम शासकों के सतत संपर्क में अनेक परिवर्तन सामने आए। यानी कि इन चीज़ों में भी मुस्लिम शासकों के शासन करने से हमारे देश में परिवर्तन आए, भाषा, साहित्य और वास्तुकला, धर्म आदि चीज़ों में। अब हम जानेंगे कि उस समय दिल्ली सल्तनत काल के समय या सल्तनत कालीन प्रशासन किस तरह का था। प्रशासनिक व्यवस्था। सुल्तान की शक्ति सर्वोच्च होती थी, यानी कि उस समय जो जो सुल्तान होता था, जो बादशाह होता था, वही सर्वोपरि होता था, सब कुछ उसकी मर्जी से होता था। उसे ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाता था, यानी उसका जो दर्जा है सुल्तान का, वह ईश्वर के यानी भगवान के समान समझा मतलब समझा जाता था। सत्तारूढ़ होने के सत्तारूढ़ होने पर सुल्तान के नाम का खुतबा पढ़ा जाता था और उसके नाम के सिक्के जारी किए जाते थे। यानी कि जो सुल्तान था वह सर्वोपरि था। जब जो भी सुल्तान गद्दी पर बैठता था, जो भी मुस्लिम शासक गद्दी पर बैठता था, उसके नाम के सिक्के जारी किए जाते थे राज्य में, उसके नाम का खुतबा पढ़ा जाता था। और प्रशासनिक कार्यों में वजीर, वजीर मीन्स होता है प्रधानमंत्री, उलेमा, उलेमा मीन्स होता है धर्म शिक्षक यानी कि धर्मगुरु, और अमीरों का महत्वपूर्ण सहयोग था। यानी उस समय प्रशासनिक कार्यों में वजीर, उलेमा और अमीरों का महत्वपूर्ण योगदान था।
केंद्रीय शासन के चार महत्वपूर्ण विभाग थे, यानी कि वह किस तरह शासन को चलाते थे। केंद्रीय शासन के चार महत्वपूर्ण विभाग होते थे। पहला है राजस्व तथा लोक प्रशासन। कौन सा विभाग है पहला? राजस्व तथा लोक प्रशासन। राजस्व मीन्स होता है भूमि से कर की वसूली करना, यानी भूमि से टैक्स लेना। और दूसरा विभाग है सैन्य विभाग, यानी जो सेना का विभाग है, जहाँ सेना से संबंधित सारी व्यवस्थाएँ देखी जाती हैं, उसे सैन्य विभाग कहा जाता है। और तीसरा है राजकीय पत्र व्यवहार। राजकीय पत्र व्यवहार यानी कि राज्य के साथ दूसरे राज्यों से जो चिट्ठी पत्र वगैरह आते थे, तो इस सारी चीज़ों का जो मेंटेनेंस था वह राजकीय मतलब कि ये यह विभाग देखता था। चौथा जो विभाग है वह है शिक्षा और अनुदान का। तो शिक्षा से संबंधित और अनु अनुदान से संबंधित सारी चीज़ों यह विभाग देखता था। इन विभागों के अधिकारियों को क्रमशः दीवाने वजारत, दीवाने अर्ज, दीवाने इंसा और दीवाने रिसालत कहा जाता था, यानी कि ये अधिकारियों के पद के नाम हैं। इसके अलावा राज्य सूबों में और सूबे सिकों में, सिख परगनों यानी कि जिलों में बटे हुए थे, यानी कि राज्य को सूबों में बांट दिया। राज्य मीन्स यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पूरे साम्राज्य की, और फिर राज्य को सूबे, सूबे मीन्स प्रदेश, तो उसमें बांट दिया। और इसके बाद फिर उसे सिक्कों में बांटा गया और सिख के बाद परगना, परगना मीन्स जिले, जिलों में उसे बांटा गया। सूबे का जो प्रमुख होता था उसे बली कहा जाता था, वली या फिर मुफ्ती। सिख का प्रमुख सिकदार होता था और परगने का जो मुखिया है वह आमिल कहलाता था। इस तरह जो मुस्लिम शासक अपने साम्राज्य का डिवाइडेशन करते थे, उसे बांटते थे अलग अलग विभाग मतलब कि हिस्सों में, उसका एक एक अधिकारी वह रखते थे। जैसे कि आज आपने देखी होगी व्यवस्था कि देश होता है, देश के बाद मतलब कि रा, उसको राज्यों में बांटते हैं। हमारे देश में उनतीस राज्य हैं और उसके बाद नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो सब उसके बाद हमारे संभाग होते हैं, संभाग के बाद ज़िले होते हैं, ज़िले के बाद तहसील होती है। तो इस तरह उस ज़माने में भी यानी सल्तनत काल में भी उस समय के मुस्लिम शासकों ने अपने साम्राज्य को बांटा हुआ था और वहाँ पर एक एक अधिकारी रखा था जो उनकी व्यवस्थाएँ देखता था। तो इस तरह जो सबसे नीचे का जो मतलब पद है वह जिला होता था और जिला जिला का जो सबसे नीचे का जो मतलब एक कहना चाहिए विभाग होता था वह जिला, और ज़िले का जो मुखिया होता था उसे आमिल कहा जाता था। आमिल एक पद का नाम है। जिस तरह अभी वर्तमान में ज़िले का जो मुखिया होता है उसे हम कलेक्टर कहते हैं, उस समय उर्दू जो मुस्लिम शासकों के समय वह आमिल कहलाता था।
इसके बाद हम जानेंगे कि उस समय दिल्ली सल्तनत काल के समय सामाजिक जीवन कैसा था, यानी कि लोगों का रहन सहन किस प्रकार का था। समाज में मुख्यतः हिंदू मुस्लिम जनसंख्या निवास करती थी, यानी उस समय हिंदू मुस्लिम जनसंख्या निवास करती थी। समाज में उच्च वर्ग के लोग अमीर व सरदार, यानी जो ऊँचे वर्ग के लोग होते थे उन्हें अमीर व सरदार कहते थे। वह सुल्तानों का अनुकरण करते हुए विलासतापूर्ण जीवन व्यतीत करते थे। मतलब उस समय जो उच्च वर्ग के लोग होते थे, जिन्हें हम अमीर कहते हैं, धनवान कहते हैं, तो उस समय उन्हें अमीर व सरदार कहा जाता था। वह जो मुसलमान शासक या हिंदू शासक जो भी होते थे उनका अनुकरण करते थे, मतलब उनके जैसा जीवन व्यतीत करते थे, यानी कि वह विलासता पूर्वक अपना जीवन यापन करते थे। इसके अलावा ब्राह्मण और उलेमा यानी कि धर्म शिक्षकों का समाज में महत्वपूर्ण स्थान था। जो ब्राह्मण, जो कि हिंदू धर्म में सबसे उच्च जाति मानी गई है, तो ब्राह्मण और मुस्लिमों में उलेमा जिसे धर्म शिक्षक कहा जाता है, उनका समाज में महत्वपूर्ण स्थान होता था। इसके अलावा जाति व्यवस्था का पालन कठोरता से किया जाता था। स्त्रियों की स्वतंत्रता बहुत सीमित हो गई थी और पर्दा तथा पर्दा प्रथा का चलन बढ़ता जा रहा था। यानी कि उस समय का जो सामाजिक जीवन है वो कुछ इस तरह है कि जाति प्रथा यानी कि जातिवाद का उस समय बोलबाला था। जाति के आधार पर सारे काम होते थे, उसका कठोरता से पालन किया जाता था। स्त्रियों की स्वतंत्रता सीमित थी, उन्हें ज़्यादा आज़ादी नहीं थी उस समय। और पर्दा प्रथा यानी कि जो सिर ढकना, महिलाओं का सिर ढकना, पर्दा प्रथा का भी काफ़ी मतलब कि चलन था। इस तरह की चीज़ें उस समय के सामाजिक जीवन में थीं। इसके अलावा नंबर चार, समाज में बाल विवाह, बहु विवाह, सती प्रथा का प्रचलन था। यानी कि उस समय के समाज में छोटी उम्र में लोगों की शादी कर देती थी। बाल विवाह यानी कि बच्चे जो जो बच्चे होते हैं जो कि सोलह साल सत्रह साल तक की उम्र और उससे भी कम कह सकते हैं। आज के समय में हम सत्रह साल तक किशोर कहते हैं, उसके बाद का, उसके पहले का जो समय होता है उसे हम बच्चे की कैटेगरी में गिनते हैं। लेकिन उस समय खेलने कूदने की उम्र में, आठ नौ साल की उम्र में भी बच्चों की उम्र में ही लोग मतलब शादी कर दी जाती थी बच्चों की। और बहु विवाह, बहु विवाह मतलब एक से ज़्यादा शादियाँ करना। मुस्लिम शासक एक समय में कई शादियाँ करते थे, उसे हम कहते हैं बहु विवाह। सती प्रथा यानी कि जिस किसी हिंदू महिला का पति किसी भी कारण से यदि उसकी मृत्यु हो जाती थी या मर जाता था, तो उस के पति की चिता के साथ उस महिलाओं महिला को भी जीवित चिता पर लिटाकर जला दिया जाता था। इसे हम सती प्रथा कहते हैं। तो इन इस तरह की सामाजिक बुराइयाँ उस समय के सा, जी, सामाजिक जीवन में फैली हुई थी।
मुस्लिम सुल्तानों में दास यानी कि गुलाम, दास मीन्स होता है गुलाम, प्रथा का प्रचलन था। यानी जो मुस्लिम लोग होते थे उन्हें अपने पास दास रखने यानी गुलाम रखने की आज़ादी होती थी। वो अपने पास गुलाम रखते थे। उनके पास बड़ी संख्या में दास होते थे। ऐसा कहा जाता था, कहा जाता है कि फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक के पास एक लाख अस्सी हज़ार गुलाम थे। यानी कि उस समय दिल्ली का जो शासक था जिसे फिरोज शाह तुगलक, उसके पास एक लाख अस्सी हज़ार गुलाम थे। इतने गुलामों को वह अपने पास रखे हुए था। अब हम जानेंगे कि आर्थिक व्यवस्था किस प्रकार थी, यानी उस समय लोगों की आय का साधन क्या था। सल्तनत काल में ग्रामीण कोई आर्थिक जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आया। इनका मुख्य व्यवसाय पूर्व की तरह कृषि था। यानी सल्तनत काल में जो कि हिंदुओं के बाद मुस्लिमों का शासक आया, शासन आया, जिसे हम सल्तनत काल के नाम से जानते हैं, उस समय जो गांव के लोग होते थे वह पहले के तरह ही खेती किया करते थे। उनके पास और कोई रोजगार का साधन नहीं था। नगरों में व्यापार बहुत उन्नति कर रहा था। भड़ौच, खंबात, मुल्तान, लखनौती, सुनारगांव आदि प्रमुख नगर व बंदरगाह थे। यानी कि गांव के लोग सिर्फ खेती करते थे और जो शहर में लोग थे वह व्यापार करते थे और व्यापार काफ़ी उन्नति पे था। भड़ौच, भड़ौच जो कि गुजरात का एक मतलब की जगह है, तो भड़ौच, खंबात, मुल्तान जो कि आज पाकिस्तान में है, शहर का नाम है, लखनौती और सुनार गांव, यह प्रमुख नगर थे और यह बंदरगाह भी थे। बंदरगाह जहाँ पर आ, समुद्र के आ, मतलब कि किनारे होते हैं, जहाँ पर समुद्रों जहाज़ों पर, पानी के जहाज़ों पर सामान चढ़ाया उतारा जाता है, उस जगह को हम बंदरगाह कहते हैं। तो ये बंदरगाह भी थे। इसके अलावा शिल्पकार शिल्प के अनुसार नगर के अलग अलग भागों में रहते थे। यानी जो शिल्पकार होते थे, जो कि मतलब काली कारीगर लोग होते थे, वह अपनी अलग अलग भागों में रहते थे। जैसे सुनार एक बस्ती में रहते थे, लोहार एक बस्ती में रहते थे और जुलाहे एक बस्ती में रहते थे। मीन्स काम के अनुसार जिस प्रकार का लोग काम करते थे उसके अनुसार उनका मतलब एक मोहल्ला और बस्ती बना दी जाती थी कि सुनार एक बस्ती में रहेंगे, शिल्पकार एक बस्ती में रहेंगे, जुलाहे एक बस्ती में रहेंगे। इस तरह की व्यवस्था उस समय होती थी। वस्तुओं को हाट बाजारों के माध्यम से खरीदा व बेचा जाता था, यानी सामानों को हाट बाजारों में बेचा जा व खरीदा जाता था। दिल्ली व्यापार का प्रमुख केंद्र था, यानी दिल्ली से व्यापार होता था। वहाँ देश के विभिन्न भागों से सामान आता जाता था, यानी कि दिल्ली जो कि व्यापार का केंद्र था और दिल्ली में देश के सभी हिस्सों से सामान आता था और वहाँ से निर्यात भी किया जाता था। भारत में जल थल दो दोनों मार्गों से विदेशी व्यापार पनप रहा था, यानी उस समय दिल्ली सल्तनत के समय जल व थल दोनों जगह से हमारे देश में व्यापार पनप रहा था।
अब हम जानेंगे कि निर्यात की वस्तुएँ कौन सी थीं, यानी उस समय हमारे देश से कौन कौन सी वस्तुएँ दूसरे देशों में या दूसरी जगहों पर भेजी जाती थीं। सूती व रेशमी कपड़ा, जड़ी बूटी, धातु के बर्तन, हाथी दांत की वस्तुएँ आदि, कांच के बर्तन व घोड़ों का आयात किया जाता था। यानी कि सूती कपड़े व रेशमी कपड़े, इनके अलावा जड़ी बूटियाँ, धातु के बर्तन, हाथी दांत की वस्तुएँ, यह चीज़ें हमारे देश से दूसरे देश में भेजी जाती थी, जिसे हम कहते हैं कि निर्यात करना, यानी कि एक्सपोर्ट करना। ये हमारे देश से दूसरे देशों में जाया करती थी। इसके अलावा कांच के बर्तन व घोड़े हमारे देश में दूसरे देश से आते थे, जिसे हम कहते हैं निर्यात। तो ये दोनों चीज़ें आयात होती थी हमारे देश में और ये ऊपर वाली चीज़ें निर्यात होती थी, हमारे देश से दूसरे देशों में जाया करती थी। राज्य की आय का जो मुख्य साधन था वह भूमि कर था, यानी कि राज्य की आय का साधन था भूमि कर, यानी भूमि से जो टैक्स आता था, जो कर आता था, वही राज्य का मुख्य आय का साधन होता था। और वह कितना दिए लिया जाता था? उपज का एक बटा दो या एक बटा भा, एक बटा तीन भाग भूमि कर के रूप में उस समय किसानों से लिया जाता था। इसके अलावा चुंगी कर, सिंचाई कर, खनिज संपत्ति, मकान कर, तीर्थ यात्रा आदि राज्य की आय के साधन होते थे। मतलब ये जो टैक्स जो कर हैं, जिनके नाम मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, यही राज्य के आय के साधन हुआ करते थे। इसके अलावा अब हम जानेंगे भाषा, साहित्य एवं विज्ञान। उस समय किस तरह की भाषा यूज की जाती थी या बोली जाती थी और किस किस प्रकार के साहित्य की रचना उस समय हुई थी। प्राथमिक शिक्षा केंद्र पूर्ववत मंदिर व मस्जिद होते थे, यानी कि जो प्राथमिक शिक्षा होती है, यानी कक्षा एक से लेकर पाँच तक की, तो उस शिक्षा की व्यवस्था मंदिर और मस्जिदों में होती थी उस समय। कुछ स्थानों पर प्राथमिक विद्यालयों की स्थापना भी की गई थी, मतलब सब जगह नहीं की गई थी, कुछ एक जगहों पर प्राथमिक विद्यालय की व्यवस्था उस समय की गई थी। उच्च शिक्षा के लिए टोल, यानी जिसे हम आज महाविद्यालय कहते हैं, उसे उस समय टोल कहा जाता था, वह मदरसों की व्यवस्था होती थी। उच्च शिक्षा के लिए टोल की खोले जाते थे और मदरसों में इसकी पढ़ाई होती थी। इसके अलावा केंद्रीय स्तर पर फारसी भाषा का प्रयोग होता था, यानी कि केंद्रीय लेवल पर फारसी भाषा का इस्तेमाल होता था, जिसके प्रभाव से भारतीय भाषाओं में भी फारसी के बहुत से शब्दों का प्रयोग होने लगा था। यानी उस समय मुस्लिम शासक फारसी भाषा का इस्तेमाल करते थे, जिस कारण हमारे देश में भी फारसी भाषा का इस्तेमाल होने लगा। हिंदी और फारसी के सम्मिश्रण से इस काल में एक नई भाषा उर्दू का जन्म हुआ, यानी हिंदी और फारसी को मिलाकर उस समय एक नई भाषा ने जन्म लिया, जिसे उर्दू कहते हैं और जो कि मुस्लिम शासकों की मेन भाषा होती है। तो उर्दू भाषा का जन्म हुआ, जो कि पारस्परिक बोलचाल की भाषा बन गई। बाद में उर्दू भाषा को पारस्परिक बोलचाल की आपस में बातचीत करने की मतलब एक भाषा वह बन गई।
उर्दू भाषा का व्याकरण उर्दू भाषा का व्याकरण हिंदी की तरह ही है। मतलब जिस तरह हिंदी की व्याकरण होती है, वैसे ही उर्दू की व्याकरण भी होती है। किंतु इसके शब्दकोश में फारसी व हिंदी भाषाओं के शब्द लिए गए हैं। यानी कि उर्दू भाषा का जो शब्दकोश है, उसमें फारसी व हिंदी भाषाओं के शब्द लिए गए हैं। इस काल में क्षेत्रीय भाषाओं का विकास हुआ, यानी जो क्षेत्रीय स्तर पर जो भाषाएँ बोली जाती हैं, उनको विकसित किया गया और उसमें एक उत्तम साहित्य की रचना हुई। कुछ हिंदू राज्यों जैसे कि विजयनगर के राज दरबार में संस्कृत भाषा का प्रयोग किया जाता था, यानी कि जो विजयनगर राज्य है, जो कि दक्षिण का एक मतलब कि राज्य है, दक्षिण का एक शहर है विजयनगर, वहाँ के राज दरबार में संस्कृत भाषा का उपयोग होता था। संस्कृत ग्रंथों के अनुवाद भारतीय भाषाओं के साथ साथ अरबी व फारसी भाषा में भी होने लगे। चूँकि संस्कृत हमारे देश के जो ग्रंथ हैं, वह संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। तो हमारे देश के जो ग्रंथ हैं, उन्हें, उनका अनुवाद उस समय के जो मुस्लिम शासक थे, उन्होंने अरबी व फारसी भाषाओं में करवाया ताकि वह भी हमारे देश के ग्रंथों को पढ़वा समझ सकें। इसके अलावा कागज़ का प्रचलन बढ़ने से अनेक प्राचीन ग्रंथों का पुनः लेखन हुआ, यानी कि उस समय कागज़ का प्रचलन होने लगा था, यानी कागज़ का आविष्कार हो गया था। तो कागज़ का आविष्कार होने से जो हमारे प्राचीन भारतीय ग्रंथ हैं, उनका द्वारा ट्रांसलेशन दूसरी भाषा में हुआ। इसके बाद अब हम जानेंगे कि उस समय कौन कौन से ग्रंथ या मतलब की रचना हुई। इस काल के प्रसिद्ध दार्शनिक व साहित्यकार अमीर खुसरो ने अपनी रचनाओं में उर्दू, फारसी व हिंदी भाषाओं का प्रयोग किया। मतलब उस समय के जो प्रसिद्ध या फ़ेमस दार्शनिक और साहित्यकार अमीर खुसरो ने अपनी रचनाओं में उर्दू, फारसी व हिंदी भाषा का प्रयोग किया। यानी तीन भाषाओं का उसने अपनी रचनाओं में किया है, जो चीज़ें उसने लिखी हैं, जो भी अमीर खुसरो ऐसे पहले मुस्लिम लेखक थे जिन्होंने सर्वाधिक रचनाओं में हिंदी भाषा का प्रयोग किया। यानी मुस्लिम शासकों में या मुस्लिम लेखकों में, उस समय के मुस्लिम लेखकों में अमीर खुसरो पहला व्यक्ति था जिसने अपनी रचनाओं में ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी भाषा का प्रयोग किया। इस काल के प्रसिद्ध कवि व लेखकों ने निम्नलिखित ग्रंथों की रचना की। मतलब उस समय के जो लेखक थे उन्होंने इन ग्रंथों को लिखा है। श्रीनाथ इन्होंने हरविलास लिखा, मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत लिखा, अमीर खुसरो ने पहेलियाँ और मुकरियाँ लिखी हैं, नरपति नाल्ह ने वीसल देव रासो तथा खुमान रासो लिखा है और विद्यापति ने मैथिली भाषा में लिखे पद, तो यानी कि मैथिली एक भाषा होती है, तो विद्यापति ने मैथिली मैथिली भाषा में अपने पद पदों की रचना की है।